नमस्कार, प्रणाम, आदाब, जय हिंद हिंदुस्तान। मैं अतुल अवस्थी आप सभी से मुखातिब हो चुका हूं आज सुबह 10 बजे की क्लास में। ए, दोस्तों यहां पे मैक्सिमम एनालाइजर सारे खत्म हो चुके हैं और यहां पे मैं आप लोगों से मुखातिब हो चुका हूं। calendar में जितने तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, calendar कैसे कैसे आते हैं, एकदम बेसिक टू हाई, यहां पे आज मैं calendar के कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा। हर चीजें जो एकदम दिन से शुरुआत होती है, दिन से शुरुआत होती है, शताब्दी पे खत्म होता है, दिन से लेकर शताब्दी तक पूछे गए हर एक प्रश्न का जवाब यहां पे हम दोनों लोग मिलकर देंगे और नई नई चीजें सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं अतुल अवस्थी आप सभी का इस्तकबाल करता हूं, सभी को प्रणाम करता हूं और इस सुबह सुबह आशा करता हूं कि अब जो दिन आपका जाए वो बड़ा ही शानदार जाए, जबरदस्त जाए। लेकिन दोस्तों आज अगर मैं आपको calendar सिखाने वाला हूं तो मेरे कहने का मतलब है कि calendar को calendar जैसे नहीं देखेंगे, calendar को हम ऐसे देखेंगे जैसे हमारे घर में छोटे अनुज भाई बहन है, किसी को भी हम सिखाना चाहें तो कभी भी इस calendar के चैप्टर को उनको ऐसे ऐसे घोर के पिला सकते हैं। वो जैसे हम लोग बचपन में नहीं कहते थे, जून नवंबर जानिए, अप्रैल सितंबर 30, फरवरी 28 या 29 की, बाकी सब 31। एकदम इस तरीके से हम कौन सा महीना 30 का, यानी ये सब काम खत्म करेंगे, मंथ कोड याद करना खत्म करेंगे, डे कोड याद करना खत्म करेंगे। ये जितने तरीके के कलेश अभी तक आपने पाल रखे थे सारे तरीके के कलेश को हम यहाँ पे दूर करेंगे। तो चलिए आप सभी की इस गौरवमयी उपस्थिति के साथ मैं आज के सेशन का आगाज करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी बड़े ही खुश होंगे, संपन्न होंगे। ठीक है, तो आइए बुलाते हैं लकी को, देखते हैं कि आज का थॉट ऑफ the day क्या है, फिर हम शुरुआत करेंगे आज के calendar की। यहां पे सभी मेरे भैया लोग सभी सभी आ चुके हैं। तो दोस्तों आज लकी का बड़ी सही बात कहना है कि एक सपना जादू से हकीकत नहीं बन सकता। बिल्कुल सही बात है, बाहर आओ उस सपने से दोस्तों, क्योंकि कहते हैं, बड़ी सही बात कही लकी ने कि एक सपना जादू से हकीकत नहीं बन सकता, इसमें पसीना, दर्द, संकल्प और कड़ी मेहनत लगती है मेरे भाई, क्योंकि पसीने की स्याही से जो लिखते हैं इरादों को, उसके मुकद्दर के सफेद पन्ने कभी कोरे नहीं होते। क्योंकि दोस्तों जब हम समय के हिसाब से अपने आप को परिवर्तित कर लेते हैं कि सर मैंने calendar पढ़ा नहीं है, calendar मुझे आता है, आपको जितने तरीके के क्वेश्चन बना के, जितना आपको लगता है कि नए नए टाइप के क्वेश्चन बना सकते हैं, आपको जो पूछना है आप हमसे पूछिए, हम बताएंगे। तो अगर ऐसी बात है तो चलिए आज की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि आखिर calendar में जितना मैं विश्वास दिला रहा हूं, क्या आपको सच में calendar हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा। तो let's see. तो दोस्तों अगर मैं यहां पे आपको बात करूं calendar की, ठीक है ना, तो calendar से पहले मैं बता दूं कि एसएससी का महापैक आप लोगों के पास है दोस्तों। इस महापैक के जरिए आप SSC CGL से लेके आईबी का बैच हो गया या आ, किसी भी तरीके का एसएससी के रिलेशन रिलेटेड कोई भी बैच हो, आप सब कुछ यहाँ पे एक साथ ले सकते हैं। आपको पूरा पैकेज का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, live classes, video courses, test series, e book, सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। बस आपको कोड लगाना है वाई टू सेवन टू, ठीक है ना। आपको कोड लगाना है क्या, वाई टू सेवन टू, ये मेरा कोड है, ठीक है ना। इस कोड में आप एनरोल करके अपनी सारी चीज़ें फ्लैट 78% का डिस्काउंट ले सकते हैं। और याद रखिएगा वाई टू सेवन टू से आप एसएससी के महापैक से मैक्सिमम चीज़ें आप यहाँ पे ग्रैब कर सकते हैं, जिससे आपके हर एक छोटी से छोटी समस्या का समाधान हो जाएगा, ठीक है ना। तो सभी खुश रहें भैया, मस्त रहें, सलामत रहें, सदा हंसते मुस्कुराते खिलखिलाते रहें, यही ईश्वर से कामना है। वाई टू सेवन टू ये मेरा कोड याद रहता है सबको, भूलने की कोई बात नहीं है। दो सात दो ये मेरा कोड है, ठीक है ना। तो ये कोड है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की और देखते हैं कि क्या कुछ आपके पास है। calendar की बात कर रहा हूं दोस्तों, एक एक छोटी छोटी बातें बताऊंगा, एकदम शून्य से समझाऊंगा। जब calendar की बात करते हैं मेरे भाई, तो calendar याद रखना दिन के अंदर नहीं जा सकते कि दिन के अंदर अगर घंटा पहुंच गए, घंटे पे पहुंच गए तो इसे हम क्लॉक कहने लगेंगे, ये हम क्लॉक कहने लगेंगे। मैं शुरुआत दिन से करूंगा क्योंकि दिन के समूह से ही calendar का निर्माण होता है मेरे भाई। अगर ये दिन है, दिन का समूह मिलेगा तो सप्ताह बनेगा मेरे भाई, सप्ताह मिलेगा तो महीना बनेगा, महीना मिलेगा तो वर्ष बनेगा, वर्ष मिलेंगे तो शताब्दी बनेगी। बोलो बात सही है कि नहीं? और जब शताब्दी मिलते हैं तो युगों का निर्माण होता है, युग बनते हैं। तो याद रखिएगा, एकदम जमीन से समझाऊंगा कि अगर दिन की बात करें तो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, अप टू सो ऑन, ये दिनों की संख्या है। सप्ताह की बात करूं कि दिनों के सात दिनों के प्रॉपर पैकेज को, सात दिनों के प्रॉपर समूह को सप्ताह कहते हैं। दुनिया को पता है कि इस Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ये क्या है, सात दिनों का समूह। सात दिनों का समूह सप्ताह हो गया। अट्ठाईस दिनों का समूह महीना हो गया, उनतीस दिनों का समूह महीना हो गया, तीस दिनों का समूह महीना हो गया और इकतीस दिनों का समूह महीना हो गया। यानी महीनों का जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो 28, 29, 30, 31 में चले जाते हैं। आगे हमें जरूरत पड़ती है कि कौन सा महीना 30 का है, कौन सा महीना 28 का है। तो याद करने के लिए मैंने आपको बताया भी है और मेरे ख्याल से जो रेगुलर बच्चे होते हैं वो हमेशा जानते हैं कि अतुल सर कभी ऐसे ऐसे नहीं करवाते। अतुल सर का कहना है कि जून नवंबर जानिए, अप्रैल सितंबर 30, फरवरी 28 या 29 की, बाकी सब 31। तो जून नवंबर अप्रैल और सितंबर ये चार महीना 30 के होते हैं, फरवरी 28 या 29 की होती है। यानी अगर हम फेब की बात करें तो या तो फेब ये होगा 28 या 29 का होगा, बाकी सब क्या हो जाएगा, 31 हो जाएगा। तो पूरे जीवन भर ये याद रहेगा, भूलने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। वर्ष की हम बात करें तो बोले सर अब यही हमारे जीवन की सबसे बड़ी समस्या है। हमने कहा क्या? बोले सर वर्ष और शताब्दी में क्या फर्क होता है? सर वर्ष किसे कहते हैं, शताब्दी किसे कहते हैं? हमने कहा बेटवा जब वर्ष की बात करें तो वर्ष दो प्रकार का होता है। एक सामान्य वर्ष होता है, एक होता है सामान्य वर्ष जिसे सिंपल ईयर कहते हैं।
जिसे हम सिंपल ईयर कहते हैं, यह है सामान्य वर्ष। और एक है लीप वर्ष होता है, क्या होता है? लीप ईयर होता है, जिसे अधिशता अधिवर्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? अधिवर्ष कहते हैं, जिसे हम कहते हैं लीप ईयर कहते हैं। क्या कहते हैं? लीप ईयर कहते हैं। यानी जब सामान्य वर्ष की बात करते हैं तो यहाँ 365 दिन होते हैं और जब लीप ईयर की बात करते हैं तो तीन दिन होते हैं। एग्जाम में नहीं आता कि तीन दिन क्यों होते हैं, लेकिन मन की क्यूरियोसिटी है, होता है कि सर कभी किसी ने पूछ लिया कि यार ये लीप ईयर में क्यों तीन दिन होते हैं, और ये बताओ ना, वो एक, एक कॉम्प्लान का ऐड नहीं आता था, मम्मी फरवरी ही उनतीस की क्यों होती है, मम्मी वो जो एक वन डे एक्स्ट्रा है वो हमेशा फेब में ही क्यों ऐड होता है, हर चौथा साल जब अब बच्चे पूछ रहे ना मम्मी लीप ईयर हो गया तो बताओ ना वो एक दिन फरवरी में ही क्यों जुड़ा, तो आज हम बताते हैं वो कॉम्प्लान पी के भी नहीं मिलेगा जो ऐसे मिल जाएगा। भाई एक बात याद रखिएगा, मेरी बात समझिएगा, टोटल 365 दिन की जब हम बात करें, एक साल जब आप बोलते हैं 365 दिन का होता है तो वो 365 दिन का नहीं होता, वो तीन सौ पैंसठ दशमलव दो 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 चार का होता है। और याद रखिएगा calendar में बहुत ज्यादा अप्रोक्सीमेशन होता है, यानी जब हम बात करते हैं कि calendar का एक साल जो होता है वो कितने का होता है, तो 365 का नहीं, तीन सौ पैंसठ दशमलव दो दो चार का होता है। और ये लगभग चवन्नी के बराबर होता है, ये लगभग चवन्नी के बराबर होता है। इट्स नियर टू चवन्नी, मतलब लगभग चवन्नी के बराबर होता है, या चवन्नी मतलब समझते हो, इट्स अ पच्चीस पैसा मेरे भाई, पच्चीस पैसा है ना, पच्चीस पैसा, ये लगभग 25 पैसा के बराबर होता है। अब 25 25 पैसा एक रुपया कब बनाएंगे, 25 25 पैसा एक दिन कब बनाएंगे, जब वो 25 25 पैसा मिलके एक दिन का निर्माण करेंगे। जब 25 25 पैसा मिलके एक दिन का निर्माण करेंगे तो वो जब पृथ्वी अपनी अक्ष पे घूमती है तो दिन रात होते हैं, लेकिन जब पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है तो याद रखना क्या होता है, साल होता है। तो जब सूर्य का चक्कर कंप्लीट लगाती है तीन सौ पैंसठ दशमलव दो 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 चार में, और जब वो चक्कर, वो रोटेशन, वो, वो सूर्य का रोटेशन जब कंप्लीट होता है तो एग्जैक्ट वो एग्जैक्ट महीना फेब पे आके गिरता है। याद रखना कंप्लीट रोटेशन जो होता है वो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का जो रोटेशन है वो तीन सौ पैंसठ दशमलव दो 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 चार का है। और ये दो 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 चार एक दिन तो है नहीं, लगभग पच्चीस पैसा के बराबर है। ये पच्चीस पैसा पच्चीस पैसा पच्चीस पैसा मिलके एक दिन होता है जो कि फरवरी में आके गिरता है, इसलिए फरवरी जो अट्ठाईस की चल रही थी ये उनतीस की हो जाती है। इस calendar को ग्रेगोरियन साहब ने बताया था, ये ग्रेगोरियन का calendar था, ये ग्रेगोरियन साहब ने calendar दिया था। जूलियस सीजर का जब calendar चलता था तो वो सिर्फ 300 दिनों का हुआ करता था। जब जूलियस सीजर का इनके पहले जब था तो जूलियस सीजर का था, यहाँ पे साप्ताहिक अवकाश नहीं हुआ करता था, साप्ताहिक चीजें नहीं बांटी गई थी, तो इसमें कई खामियां थी। तो इस खामियों को दूर किया ग्रेगोरियन साहब ने। और अगर आपसे कोई पूछे कि वर्तमान समय में प्रयोग होने वाला calendar कौन सा है, तो आप दिल खोल के एकदम उमंग के साथ कहिएगा कि इस समय हम जो calendar देखते हैं वो ग्रेगोरियन साहब का calendar है। और ग्रेगोरियन साहब के calendar में हर साल तीन सौ दिन का होता है और हर चौथा साल लीप ईयर होता है जो कि तीन दिन का होता है। फिर मन में सवाल अगर छोटे अनुजों ने, बच्चों ने, भाइयों ने, भतीजों ने पूछा, ए भैया ये बताओ ना कि ये तीन क्यों होता है? बोलो जब पृथ्वी बेटवा अपने अक्ष पे घूमती है तो दिन रात होते हैं, जब पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है तो साल होते हैं, और जब पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है तो तीन सौ पैंसठ दिन नहीं लगते मेरे लाल, वो तीन सौ पैंसठ दशमलव दो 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 चार होते हैं, वो लगभग 25 पैसा का बराबर होता है। और वो 25 पैसा एक रुपया जब पृथ्वी के चारों चक्कर लगाते लगाते वो जो समय आता है वो फरवरी का आता है, और उस फरवरी में एक दिन एक्स्ट्रा हो जाता है। तो मिलके सारे लोग कहते हैं कि भैया हर चौथा साल लीप ईयर होता है। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। अब समझ में आया कि क्यों होता है? क्यूरियोसिटी है, इंटरेस्ट पैदा होता है, सब्जेक्ट के प्रति इंटरेस्ट पैदा होता है। अब किसी ने कहा कि सर बताइए ना जरा सा कि वर्ष और शताब्दी में क्या फर्क होता है, वर्ष और शताब्दी में क्या फर्क होता है। तो किसी ने कहा कि सर उन्नीस सौ अड़सठ क्या है, उन्नीस सौ अड़सठ क्या है, वर्ष है, लेकिन उन सत्रह सौ बयालीस क्या है, वर्ष है, दो हज़ार सोलह क्या है, वर्ष है, दो हज़ार पंद्रह क्या है, वर्ष है। लेकिन अगर शताब्दी पूछना चाहते हो तो जिन वर्षों के पीछे डबल जीरो लगा हो उन्हें शताब्दी कहते हैं। इतना ही आसान है जितना तुम समझने की कोशिश कर रहे हो, इतना ही आसान है। जैसे उसने बोला सौ साल, देखो ये शताब्दी है। फिर किसी ने बोला पांच सौ साल शताब्दी है, सोलह सौ साल शताब्दी है, अठारह सौ शताब्दी है, उन्नीस सौ शताब्दी है, उन्नीस सौ शताब्दी है, दो हज़ार शताब्दी है। बोलो हाँ या ना? तो किसी ने बोला सर बताइए ना वर्ष और शताब्दी में क्या फर्क होता है। मैंने कहा उन्नीस सौ अड़सठ, दो हज़ार सोलह, सत्रह सौ बयालीस, कुछ भी ऐसे कोई भी साल बोलो तो ये वर्ष है। तो बोले फिर शताब्दी क्या होता है? मैंने कहा चार सौ, आठ सौ, दो हजार, सत्रह सौ, सोलह सौ। I mean to से कि जिन वर्षों के पीछे डबल जीरो आता है, जिन वर्षों के पीछे डबल जीरो आता है उसको हम क्या कहते हैं, उसे शताब्दी कहते हैं। अच्छा याद रखना कि वर्ष में जैसे सिंपल ईयर और लीप ईयर होते हैं, वर्ष में बेटा जी जैसे सिंपल ईयर लीप ईयर होते हैं, वैसे सेंचुरी में भी सिंपल सेंचुरी, सिंपल देखो सिंपल सेंचुरी और लीप सेंचुरी होती है। अगर यहां पे सिंपल ईयर और लीप ईयर होते हैं तो सेंचुरी में भी सेंचुरी, सिंपल सेंचुरी और लीप सेंचुरी होती है। बोले सिंपल सेंचुरी लीप सेंचुरी ये क्या होता है? मैंने कहा मेरे लाल सौ साल सिंपल सेंचुरी, दो सौ साल सिंपल सेंचुरी, तीन सौ साल सिंपल सेंचुरी, बट चार सौ साल इट्स अ लीप सेंचुरी। अधिशताब्दी वर्ष जिसे हिंदी में कहते हैं, अधिशताब्दी वर्ष जिसे कहते हैं। बोले सर नहीं समझ में आया, थोड़ा और समझाने की कोशिश करिए। मैंने कहा मेरे लाल चौथा साल लीप ईयर, बोले ठीक है, लेकिन हर चार सौवां साल सेंचुरी लीप ईयर, हर चौथा साल लीप ईयर, लेकिन हर चार सौवां साल सेंचुरी लीप ईयर। बोले आई सी, ये बात तो अब याद रहेगा। अब किसी ने कहा सोलह बोले सर ये तो सेंचुरी लीप ईयर है। क्यों? अंत में डबल जीरो सेंचुरी और 1600 400 से डिवाइड है, सो लीप सेंचुरी। किसी ने कहा 1200, बोले सर 1200 के पीछे डबल जीरो तो ये तो सेंचुरी, लेकिन 1200 is divisible by 400, that's why it's a leap century. अब जैसे हम आपसे बोले 1988, 1988 is a year but is a divided by 4, that's why it's a leap year. So we have to know what is the difference between year and leap year, and we have to know what is the difference between simple century and a leap century. I think you better understand here what I'm trying to say. बोलो भैया समझ में आ रहा है कि नहीं? तो इसीलिए समझो मेरे भाई, अभी को, अभी बोले कि सर ये तो हमें सब बता देते हैं कि हर चौथा साल लीप ईयर होता है, लेकिन गुरुजी हम हर चौथा साल लीप ईयर तो होता है, लेकिन समझ नहीं पाते कि सर हर चौथा साल कैसे क्या पूरे ईयर को चार से डिवाइड करें। मैंने कहा नहीं मेरे भाई, जब भी तुम्हें लीप ईयर के बारे में सोचना हो तुम सबसे पहले सोचो कि क्या वह ईयर का लास्ट टू डिजिट क्या फोर से डिवाइड हो रहा है। अगर किसी भी वर्ष का लास्ट का दो संख्या चार से डिवाइड है तो वह पूरी संख्या चार से डिवाइड होगी, ये चार की डिविजिबिलिटी है। बोले अरे हाँ ये तो बिल्कुल सही बात हो गई। तो कभी भी कोई बोले अच्छा बताओ 1988 लीप ईयर है कि नहीं, बोले 1988, यार 88 तो चार से डिवाइड है, यस 1988 क्या है, लीप ईयर है, है ना। तो अब याद रहेगा हर चौथा साल लीप ईयर, हर चार सौवां साल century leap year. I think you better understand मेरे भाई, I think you better understand what I am trying to say. चलो आगे चलते हैं। तो दिन से मिला सप्ताह, सप्ताह से मिला महीना, महीना से मिला वर्ष और वर्ष से मिला शताब्दी। I think आप सभी को एकदम झमाझम गरम गरम एकदम बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। तो जीने का तरीका सीखो, सीखने का तरीका सीखो, छाती पीट के या अल्लाह क्या होगा ऐसे नहीं करना, सब कुछ बढ़िया से होगा, मजे से करेंगे। अब बोले सर ऑड डेज क्या होते हैं? ऑड डेज क्या होते हैं? किसी की बारात में बनियान पहन के केवल चले जाओ, लोग बोलेंगे यार इसको देखो ये पागल टहल रहा है। क्यों? क्योंकि यार याद रखिएगा सब लोग अच्छा खासा पहने ओढ़े, सब एक समान है, कोई एक है जो ऑड लग रहा है तो कहते हैं यार तुम्हारा बहुत ऑड सा लग रहा है। ऑड का मतलब क्या होता है? विषम होना, विषम होना, किसी से अलग होना। जैसे हम आपसे बोले कि सब लोग खूब अच्छा अच्छा पहने, न्यू ईयर की पार्टी है, सब लोग एकदम डांस चल रहा है और एक आदमी हाफ पैंट पहन के उधर से चप्पल अप्पल पहन के चला है, बोले यार ये कौन है, सभी का ध्यान केंद्रित हुआ, यानी ये, ये क्या है, ऑड है। और ऑड को समझो, जब हम लोग केमिस्ट्री पढ़ते थे तो बोरबरी का लॉ था कि टू एन स्क्वायर के हिसाब से इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे, यानी जब इलेक्ट्रॉन कैसे भरे जाएंगे, दो आठ अट्ठारह बत्तीस के हिसाब से कक्षा में इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे। और जब भी किसी भी चीज की कंडक्टिविटी का होने का कारण क्या है, कोई भी चीज विद्युत का सुचालक है, कोई भी चीज ऊष्मा का सुचालक है, क्यों?
क्योंकि स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन है। मोहल्ले में जो स्वतंत्र महिला होगी उसका एक ही काम होगा, ये पता है तेवराइन का बेटवा कहाँ है, पता है कि नहीं, वो ठकुराइन का लड़का वह उधर हुआ, उस दिन वहां मिला था। उनके पास एक ही काम है, इधर की बात उधर करना, उधर की बात इधर करना, उन्हें हम स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन कहते हैं। यानी जो अष्टक बनाने में हमारी मदद ना करे। जैसे 9 इलेक्ट्रॉन है तो 8 तो अष्टक बना लिए, ये एक इलेक्ट्रॉन है जो तिवराइन, मिसराइन, ठकुराइन, यदवाइन यही सब करती रहेगी, इसके पास कोई काम नहीं। ये उनका लड़का देखो आजकल कहाँ घूम रहा है, अपना मरा जा रहा है, उससे मतलब नहीं है यार, पता है उनके लड़का अब अपना फेल हो जाए ठीक है, कहीं उनका ना पास हो जाए। इसी तरीके से जब हम इसकी बात करते हैं तो जैसे दिन होते हैं, जैसे हमने मान लिया कि आज से, आज सोमवार है, आज सोमवार है तो आज से सत्रह दिन बाद कौन सा दिन होगा, तो आज सोमवार है, आज से सत्रह दिन बाद, तो हमने क्या किया, यहां पे सत्रह लिखा, इसको सात से भाग किया तो सात दूनी चौदह हो गया, और यहां पे कितना बचा, तीन बचा। तो अगर आज सोमवार है और आज से सत्रह दिन बाद बोल रहे हो तो दो सप्ताह तो बन गए, यानी दो पेयर तो बन गए चौदह चौदह, और बचा कितना, तीन दिन, तो मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, उस दिन बृहस्पतिवार होगा। बोलो बात सही है कि नहीं। विषम दिनों की संख्या क्या कहते हैं, जो सप्ताह बनाने में मदद नहीं करते उन्हें विषम दिनों की संख्या कहते हैं। बोले सर नहीं समझ में आ रहा है, और बताइए ना थोड़ा सा और क्लियर करिए कि क्या होगा। अरे मैंने कहा मेरे लाल, मेरे भाई, अगर मैंने तुमसे कहा कि जैसे सा रे गा मा पा धा नी के बाद फिर सा रे गा मा पा धा नी सा, तो इसी तरीके से जरा सोचो तो, अगर इसी तरीके से मैं आपसे बोलूं क्या, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सप्ताह सप्ताह बन गया। और फिर से सोमवार, मंगलवार, बुधवार, यानी हर सात दिन बाद आठवां फिर से पहला दिन होता है, हर सात दिन बाद फिर से आठवां पहला दिन होता है। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली? तो मेरे दोस्त जब भी कोई बोले अच्छा एक बात बताओ अतुल सर, हमने कहा बताओ, बोले आज से बावन दिन बाद कौन सा दिन हो, आज से यानी बावन डेज बाद कौन सा दिन होगा, आज से बावन दिन बाद कौन सा दिन होगा। बोले सर कोई इश्यू नहीं है। हमने कहा क्यों? बोले सर यहां बावन रखिए, हमने कहा रख दिए। बोले सर ऐसे ब्रैकेट बनाइए, सात से डिवाइड करिए, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, हमने कहा ठीक है। बोले कितना बचा? हमने कहा तीन। बोले आज सोमवार है तो आज से तीन दिन बाद चले जाइए। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं समझ में आया? चीजों को सीखो, एडॉप्ट करो, मजे लो, सोचो ऐसा भी होता है, क्या क्या नया कर सकते हैं, कितना बूम कर सकते हैं। अच्छा और बड़ा करते हैं, और बड़ा करते हैं, मजा आएगा। कहां जाना है यार तुमको, तुम सिर्फ सुनो, जब अतुल अवस्थी को जल्दबाजी नहीं है। बात समझ में आई? कॉन्सेप्ट की क्लास मोहब्बत से किया करो, कोई परेशानी। अच्छा किसी ने कहा चलो एक बात बताओ, आज से साल वाल तुम भूल जाओ, किसी ने कहा तीन सौ पैंसठ दिन बाद कौन सा दिन होगा? बोले सर तीन सौ पैंसठ दिन बाद। हमने कहा यस बताओ। बोले सर कोई दिक्कत नहीं, तीन सौ पैंसठ को यहां लिखो और इसको सात से भाग कर दो, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, यहां पे ये गया बचा एक फाइव, और सेवन टू जा फोर्टीन, रिमाइंडर कितना बचा वन, और रिमाइंडर is called एंड रिमाइंडर is called, आज सोमवार है तो 365 दिन बाद एक दिन आगे चले जाओ, बोले सर मंगलवार होगा। गलत हो जाए घर आके पैसा मोहब्बत से एकदम जो चुम्मेश्वरी काम है उसको वैसे ही कर डालो, एकदम कोई परेशानी नहीं। बोलो हाँ या ना, इसे विषम दिन कहते हैं। सब लोग कमेंट बॉक्स में बताओ ऑड डेज समझ में आ गया? ऑड डेज, ऑड डेज मतलब क्या है? जो देखने में ऑड लगे, जो पेयर से बाहर हो रहा हो, समाज से बहिष्कृत हो रहा हो, नालायक हो, दुष्ट हो, मतलब जो सप्त, सप्ताह नहीं बना रहा है, जो सप्ताह बनाने में मदद नहीं कर रहा। देखो 365 दिन में 52 सप्ताह होते हैं, बोलते हैं ना एक साल में 52 सप्ताह होते हैं, लेकिन ये एक दिन है ना, है ना, ये फ्री है और यही इधर उधर नाचेगा। चलो बात सही है। आगे ये चार्ट सबसे ज्यादा याद रखना। आगे जरा सोचो, अगर मैं very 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 most important, सोचो कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सोचो। अच्छा इतना ज्यादा जरूरी क्या मैं बता रहा हूं? देखो आज से तुमसे किसी ने कह दिया आज से 3 महीने बाद कौन सा दिन होगा, मान लो आज सोमवार है तो 3 महीने बाद तो तुम क्या करोगे? मार्च है तो क्या करोगे? 31, 30 और 31, क्या इनको जोड़ोगे? 1 1 2 3 2 92, और 92 को 7 से भाग करोगे? अरे बोले नहीं रे बाबा सर ऐसा नहीं करेंगे। हमने कहा क्यों? बोले सर अच्छा आप एकदम साफ साफ बताइएगा, ये 31 का महीना है? हमने कहा हाँ। बोले सर जरा इसमें 28 निकालिए। हमने कहा 28 निकाले यार 3 बचा। बोले फिर? बोले सर इसमें कितने का महीना है? हमने कहा 30। बोले 28 निकालिए। हमने कहा 2 बचा। बोले सर ये कितने का महीना? 31। बोले सर 28 निकालिए, 3 बचा। बोले सर अरे आप 92 में 7 का भाग करेंगे और मैं क्या करूंगा 3 2 5 3 8 7 निकल के बचा एक, झम से एक दिन चला जाऊंगा, बता दूंगा 3 महीने बाद ये वाला दिन होगा। मैंने कहा अरे बाप रे बाप ये क्या किया तुमने, एक बार और बताओ ना प्लीज, एक बार और बताओ। बोले सर अच्छा सुनिए ध्यान से। मैंने कहा चलो बताओ। बोले सर देखिए जैसे आपसे किसी ने पूछा कि मान लीजिए 1 मार्च को, मान लीजिए किसी ने पूछा कि सर 1 मार्च को मंडे है। बोले हाँ सर 1 मार्च को मंडे है। तो किसी ने बोला कि अच्छा 1 जुलाई को कौन सा दिन होगा, 1 जुलाई को कौन दिन होगा, तो बीच में कितना महीना है, मार्च अप्रैल मई जून, और 1 जुलाई को जाना है तो जुलाई तो आया नहीं। तो अब आपसे कोई पूछे तो 1 2 3 4 महीने बाद, अब मार्च कितने का है 31 का, अप्रैल कितने का है 30 का, मई कितने का है 30 का, जून कितने का है 30 का। जोड़ेंगे तो ब्रेन हेमरेज हो जाएगा, जोड़े जोड़ेंगे तो दिमाग फट जाएगा कि भाई 1 1 2 जोड़े और तीन चौ-, तीन चौक बारह है तो यहाँ 122 को 7 से भाग करें। बोले सर दुनिया करती होगी 122 को 7 से भाग, हम थोड़ा सा स्टैंडर्ड टाइप के लोग हैं, हम यहाँ पे सूखा सूखा 3 लिख देते हैं। हमने कहा ये 3 कहां से आ गया? अरे बोले सर कितनी बार समझाऊं आपको, ये 31 है। बोले हाँ। बोले 31 में 7 चौक 28, 4 सप्ताह निकल गए। हमने कहा हाँ। बोले कितना बचा? हमने कहा 3 बचा। तो भाई 31 में 7 निकल, अट्ठाईस निकल गए तो तीन बचा। तो जो इकतीस का महीना उसको हम इकतीस क्यों लें जब हमको पता है उसमें थ्री और डेज है। ओवरऑल तुम इसको भी डिवाइड करोगे अगर सात से तो उतना ही आएगा जितना यहां आएगा। इसको सीधा दो लिख दिया, इसको तीन लिख दिया, इसे दो लिख दिया, तीन दो पांच, तीन दो पांच दस, और शेषफल कितना बचा, तीन बचा कि नहीं बचा? इसको भी सात से भाग करोगे शेषफल तीन ही बचेगा। नहीं समझ में आया? मतलब जो चीजें सीखो रे बाबा, कोई दिक्कत नहीं। किसी ने कहा कुछ भी पूछो ना सर, कोई इश्यू नहीं है, गलत हो जाएगा घर आके चीजें तुमको बताऊंगा। अभी किसी ने पूछा महाराज ये बताइए कि अगर कोई ऐसे कुछ भी पूछेगा आप बता लेंगे। हमने कहा स्वाभाविक सी बात है, तुम पूछो। चलो एक और बताते हैं। मान लो एक मई को किसी ने बोला एक मई को मंडे है, चलो मंडे, तो बताओ एक दिसंबर को कौन सा दिन होगा? बोले ये इतना लंबा सर हम करेंगे तो बहुत हमें टाइम लगेगा क्योंकि मई ये क्या है थर्टी वन। अच्छा देखो जब हम, अच्छा एक बात बताना, अगर मैं पूछूं एक मई को अगर मान लो सोमवार है तो एक दिसंबर को क्या होगा? तो एक बात बताओ, दिसंबर लोगे? कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ यार, तुम्हारी मैं बुद्धि देखना चाहता हूं, तुम्हें बचपन में पोलियो का टीका समय पर लगा है कि नहीं? एक मई को अगर सोमवार है तो एक दिसंबर को क्या होगा? तो एक दिसंबर पूछ रहा, अभी पूरा दिसंबर अंदर बाकी है रे पगला, अंदर पूरा दिसंबर बाकी है, हम सिर्फ नवंबर तक ही लेंगे क्योंकि यहां से लेके यहां तक लेंगे, और जो अगला दिन आएगा वो एक दिसंबर को होगा कि नहीं होगा? समझ में आया कि नहीं? अब किसी ने कहा एक मई तो मई, फिर क्या जून, फिर क्या जुलाई, फिर क्या अगस्त, फिर क्या सितंबर, और फिर क्या अक्टूबर, और फिर क्या नवंबर, सॉरी अक्टूबर 31 का होता है, अक्टूबर 31 का, नवंबर, बोलो हाँ या ना। अब जो बुद्धिमान वर्ग होगा वो इकतीस तीस इकतीस तीस इकतीस तीस जोड़ेगा, मर जाएगा। लेकिन जो चतुर चालाक होगा, चतुर चालाक होगा वो बोलेगा महादेव तीन, बोले सर दो, बोले सर तीन, बोले सर तीन, बोले सर दो, बोले सर तीन, बोले सर दो। अब जरा देखो तीन दो पांच, तीन दो पांच, पांच पांच दस, पंद्रह, पंद्रह तीन कितना हो गया अट्ठारह, एट से सूखा सूखा अट्ठारह, बोले सर अट्ठारह, अट्ठारह अट्ठारह अट्ठारह, अट्ठारह में चौदह निकाल दो, चौदह निकाल दो, अट्ठारह में चौदह निकाल दो तो पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, और याद रखना चौदह निकल गया तो बचा चार, और इतने महीने बाद पूछ रहा है लेकिन सोमवार में चार दिन जोड़ दो, और बेटा जी calendar देख के जवाब देना, आंसर नहीं आएगा तो जो जो कह दोगे सर था जाऊंगा। बुध मंगल बुध बृहस्पति शुक्र, मंडे में चार दिन जोड़ दो। मतलब जब भी हमें ऐसा क्वेश्चन करना हो तो हमें पास, हमारे पास कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी ये क्या है ये समझ में आया कि नहीं? पहले हमको सभी लोग कमेंट बताओ, मुझे जल्दी नहीं है कहीं जाने की, मैं मोहब्बत से पढ़ाऊंगा महाराज, है ना। तुम्हें लगे कि अतुल सर बहुत टाइम हो गया, ये हो गया, प्यार से पढ़ो मेरे सरकार, जब भी मजा आए एकदम चौड़े से पढ़ो। किसी ने कहा अट्ठाईस को दो क्यों, अट्ठाईस को यहाँ पे शून्य लिखा है, उनतीस का महीना होगा तो अट्ठाईस निकल जाएगा, एक बचेगा। बोलो हाँ या ना, ये समझ में आ गया? बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। ये क्लियर हो गया। अब आगे चले, चलो भैया आगे चलते हैं। अब देखना हर चीज ये याद करना है तुमको, इसको याद करना है। जितनी बार मेरी क्लास किए होगे ये मैंने बताया है, ये पूछा जाता है, याद कर लो।
इस प्रश्न को याद कर लो, याद रखना, इस प्रश्न को याद कर लो। और रोज सुबह मैं आता हूं तुम लोगों से मिलने, इसको याद कर लो, इसमें टाइमर की वैसे जरूरत नहीं है, इसको याद कर लो। जब calendar बना था, जब ईसा मसीह पैदा हुए थे, इस धरती पे आए थे, तो याद रखना, जैसे तुम लोग आए थे तो गाना सोहर वोहर बजा था कि नहीं, हुए दो लाल दशरथ के मुकद्दर हो तो ऐसा हो, है ना। उसी तरीके से ईसा मसीह जब पैदा हुए थे तो उस दिन हर्षोल्लास के साथ उस दिन से calendar की शुरुआत मानी जाने लगी। और 1 जनवरी सन 1 को याद रखना सोमवार था। इस बात को जो लोग जानते हैं माशाअल्लाह ठीक है, तो जरा सुनना, जब तुम पैदा हुए तो क्या हुआ, सिर्फ क्या हुआ, सिर्फ सोहर वोहर गाई गई, जरा धीरे से रो मेरे लालना, तेरे रोने में बड़ी आवाज है, है ना, वो गांव में नहीं होता है, तो याद रखना तब। लेकिन जब, जब ईसा मसीह साहब पैदा हुए उस दिन से calendar का निर्माण हो गया। तो अब मेरे ख्याल से इतना मैंने पंचायत सुना दी तो अब तो याद ही रहेगा। अब इतना मैंने आपको बता दिया, मजे ले लिए, तो याद रहेगा कि 1 जनवरी सन 1 को अतुल सर बताए थे सोमवार होता है। तुम अपने बच्चों को भी बताना, याद रहेगा। याद कर लो इस चीज को कि 1 जनवरी सन 1 को क्या था मेरे लाल, it's a सोमवार। दैट, वो क्या, ये क्या था, मंडे था, मंडे था, बोलो हाँ है ना, याद रहेगा। तो इसको याद कर लो, ये चीजें जरूरी है। और इसी के आधार पर अगर आगे पूछता है तो आप जवाब दे लोगे, उसी प्रश्न के आधार पर अगर ऐसे पूछता है तो आप जवाब दे लोगे। बोलो भैया, अब 31 जनवरी सन 1 को कौन सा था? सामान्य बुद्धि याद रखिएगा, जिनको सही समय पे पोलियो मिला है, जो थोड़ा सा सामान्य बुद्धि के हैं, वो समझ पाएंगे कि what I am trying to say dear. What a day was 31 January, यानी 31 जनवरी सन 1 को कौन सा दिन था? तुम लोगों के इतने भोले सवाल कभी-कभी मेरे दिल को छू जाते हैं। ऐसा ऐसा चीज पूछते हो सर, आज आ, मान लो सपोज करो आप, सर आज आपने चश्मा लगाया है क्या? हाँ लगाया है मैंने। सर आज आप यहां हैं, स्वाभाविक सी बात है मैं हूं। अब जरा सोचो, किसी ने कहा अरे एक तरीका बताऊंगा ना दीवाने हो जाओगे, एक तरीका बताऊंगा दीवाने हो जाओगे। कैसे? अरे मेरे लाल, 1 जनवरी सन 1 को, सन 1 को तुम्हें मोहब्बत से पता है कि मंडे था। बोले हाँ महाराज। और एक बात आज अतुल अवस्थी सर की गांठ बांध लो कि जब 1 जनवरी मेरे लाल पता हो और 31 जनवरी पूछे तो इस 31 में से 1 माइनस कर लो तो कितना आया तुम्हारे पास? बोले महाराज 30 आया। अब 30 को 7 से भाग करो, 7 चौक 28, बचा कितना? 2। बताया था ना 2। और अगर सोमवार में 2 दिन जोड़ोगे तो मंगलवार और बुधवार, ये देखो बुधवार होगा। क्यों? क्योंकि जब भी दिया हो, जैसे मान लो उसने बोला 14 मई को ये वाला दिन था, तो बताओ 23 जून को कौन सा दिन होगा? इस तरीके से क्वेश्चन पूछे तो तुम अपने यहां पे ऐसे दिल पे हाथ रखो और बोलो कि गुरुदेव कहां से गिने, किसको लेके गिने, किसको छोड़ के गिने, कैसे गिने। ये calendar में बहुत पीढ़ियों से समस्या चली आ रही। अब 14 मई को दिया है, 23 को पूछ रहा है, तो क्या करें? कुछ नहीं रे पगला, इसमें कितना दिन होता है? बोले सर 31 होता है। 31 में 14 घटा लो। अब 31 में 14 घटा लो मोहब्बत से कितना हो गया? मान लो कोई भी मस, कोई भी सन है 2021 ही चल रहा है, 21 में 14 मई को सपोज करो मंगलवार था, ट्यूसडे था। अब उसने बोला कि 23 जून को क्या होगा, तो 31 में से 14 घटाओ, कितना हो गया? 11, और 7 4 11 होता है, 7 हो गया, और यहां पे 1 चला गया था यानी 1 17 हो गया, ठीक है ना, 17 हो गया। तो अब यहां पे तुमने 17 मई लिख लिया। अब मई में तुम्हें 17 दिन मिल गए, बोलो हाँ या ना। और जहां जाना है उसको पूरा ले लो, बस उसको पूरा ले लो, जहां जाना है उसको पूरा ले लो। बोले सर ले लिए। अब इसमें 14 निकल गया, अब इसमें 14 निकल गया तो कितना बोला 15 16 17 3, और इसमें 21 निकल गए, बचा 2, 3 2 कितना हो गया 5, और झम से इसमें 5 दिन जोड़ दो, गलत हो जाए ना तो गोदी में लेके घूमूंगा। कहां से गिने, किसको लेके गिने, किसको छोड़ के गिने, गलत होगा ही नहीं। तो याद रखना, तो यहां पे 5 दिन आगे चले जाएंगे, आंसर हो जाएगा। चलो इसका आंसर बताओ। मतलब दूसरा जो क्वेश्चन बताया था उसमें तो स्वाभाविक सी बात है, 1 जनवरी को सोमवार था तो 31 को 1 निकल गया 30, 28 निकल गया 2, बुधवार बिल्कुल सही था। अब इसमें जवाब बताओ। ये छोटा छोटा क्वेश्चन मैं इसीलिए बताता हूं कि इस तरीके के क्वेश्चन करना सीख लो। अब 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 यही वाली समस्या आ गई ना, अब परेशानी होने लगी। बोले सर नहीं समझ में आ रहा है। हमने कहा अरे गदाधारी भीम, अगर अतुल अवस्थी की सर बात, अतुल सर की बात सही लगे तो बताना। बोले महाराज क्या 12 जून दिया है? बोले हाँ। ये 22 जून दिया है? बोले हाँ। अब जरा समझना, अगर मैं 22 और 12, ये 22 और 12 दिया है, बोले हाँ सर। अब इस 22 और 12 में अगर मैं कहूं घटा दूं तो ये हो गया 0 और ये हो गया 1, तो ये कहोगे 10 आया। बोलते नहीं हो यार, 22 में 12 घटा दो 10 आया, बोलो हाँ या ना। और 10 में 7 निकल गया, बचा 3। और बताओ शनिवार में 3 दिन जोड़ेंगे तो क्या होगा? मंगलवार आया कि नहीं आया? गलत हो जाए तो तुम, तुम लोग लाइक शेयर भी नहीं करते हो यार, ये बहुत गलत बात है। लाइक शेयर भी नहीं करते हो। मजा आ रही है कि नहीं? सभी को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सभी को समझ में आ रहा है। तो जो आसान है मेरे भाई, जो at least we can say जो चूरन है उसे चूरनिस्ट बने। बोले 12 को ये है, 22 को क्या है? 22 में 12 घटाओ 10, 7 निकल गया 3, झम से आंसर हो गया। मतलब ये चीजें इतनी आसान है कि उसमें कोई तकलीफ ही नहीं होनी है, है ही नहीं।
तुम लोग यार क्या कहना, जबरदस्त है। वो सुना ना, सौ साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, आज भी है और कल भी रहेगा, वर्तमान भूत भविष्य। सौ साल, सौ साल, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, हंड्रेड ईयर्स, सौ साल। सौ साल में कितने लीप ईयर होते हैं? सौ साल में कितने लीप ईयर होते हैं? Thank you so much for your love and support. बेटा ये आपकी मोहब्बत है ना, इस दुनिया में इससे बड़ी सैलरी ना कभी किसी को मिली है ना कोई पा सकता है। जब आप लोग एक भाई जैसा महसूस कराते हो ना, जब आप लोग एक दोस्त जैसा महसूस कराते हो, यार अतुल सर है यार, कोई दिक्कत है, चलो मजा आएगी, तो कसम से ना आत्मा से खुशी होती है कि यार आज बच्चों को कुछ नया दे के आए, आज सब खुश थे, मेरा सारा भाई खुश था। और कोई समस्या हुआ करे तुम्हारा कमेंट बॉक्स है, तुम मुझे बताया करो, मेरी बताई हुई चीजें तुम्हें समझ में आ रही हैं या मेरे साथ मैं जो भी तुम्हें पढ़ा रहा हूँ वो तुम्हें क्लियर हो रहा है। और कभी भी कोई इश्यू तो ऑलवेज मोस्ट वेलकम मेरे दोस्त, मैं कभी नहीं चिड़चिड़ाता, कभी नहीं ऐसे चिल्लाता खींचता कि बेवकूफ कहीं के एक ही चीज दस बार पूछ रहे हो ना लाए, अरे नहीं आता, मैं भी तो कभी बिगिनर्स था, मैं, मैं भी तो कभी सीख रहा था, तो मैं क्यों झल्ला हूं तुम्हारे ऊपर, तो पूछा करो, लेकिन नहीं है ना। अब जरा देखो सौ साल क्या है, जरा समझना। किसी ने बोला सौ साल में कितने लीप ईयर होते हैं। अब थोड़ा सा रीजन समझो बेटा, ताकि आप किसी से ये बात ठप्पे से कह सकें, दिल खोल के कह सकें। अच्छा तुम लोगों को बता तो दिया गया, अच्छा ये याद किए हो, अगर किसी ने पूछ लिया मोहल्ले में कि सौ साल में चौबीस लीप ईयर लीप ईयर सही बात है, लेकिन क्यों, लेकिन क्यों, क्यों बोलने का अधिकार सिर्फ भारतीयों को है, दुनिया की कोई भी भाषा में आप क्यों नहीं बोल सकते? क्यों, क्यों बोलना सिर्फ हिंदुस्तानियों को आता है, ये पूरे विदेश में पूरे दुनिया में कोई नहीं बोल सकता। हर बात पे खाना खा लो क्यों, अच्छा आप पढ़, पढ़ने बैठ जाओ क्यों, तो अब सौ साल में चौबीस लीप ईयर तो क्यों? अब किसी ने कहा सौ साल में चौबीस लीप ईयर क्यों, तो जरा समझो। किसी ने कहा कि महादेव आपने बताया, आपने हमसे कहा कि जरा बताएं महादेव, आपने बताया कि क्या, कि आप हमेशा बोलते हैं कि हर चौथा साल लीप ईयर होता है, हर चौथा साल लीप ईयर होता है। बोले हाँ महाराज, अगर चौथा साल मेरे लाल, मेरे दोस्त, मेरे भाई लीप ईयर होता है, तो अगर सौ को चार से भाग करेंगे तो पच्चीस चौको सौ, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस आना चाहिए। बोले गुरुदेव बस यही मात खा गए आप। हमने कहा क्यों? <laughs> हमने कहा क्यों? बोले महाराज जरा समझें कि आपने कहा कि जिस वर्ष के पीछे डबल जीरो लगा होता है उसे हम कहते हैं सेंचुरी, सेंचुरी ईयर, और जो सेंचुरी ईयर चार, सेंचुरी कभी चार से डिवाइड नहीं होती महाराज। छियानवे तक तो आप एकदम करेक्ट थे, छियानवे तक हमने आपको कुछ नहीं बोला, हर चौथा साल लीप ईयर, हर चौथा साल लीप ईयर। लेकिन जब आप सौ पे आ गए तो हमने कहा रुक जाइए, ठहर जाइए सरकार, आप सौ को नहीं ले सकते हैं। किसी ने कहा क्यों? बोले सर इसलिए नहीं ले सकते हैं कि जो सौवां है वो सामान्य वर्ष में गिना जाएगा, क्योंकि सौ सेंचुरी है और सेंचुरी को सेंचुरी लीप ईयर होने के लिए, आदि शताब्दी वर्ष होने के लिए चार सौ से डिवाइड होना पड़ेगा, जो कि यहां संभव नहीं है। इसलिए सौवें को हमेशा सामान्य वर्ष माना जाता है और यहां पे चौबीस लीप ईयर बोल दिया जाता है कि चौबीस लीप ईयर होगा। आज के बाद छोटा भाई अनुज कोई भी पूछे भैया सौ साल में चौबीस लीप ईयर क्यों होता है, तो भैया सीना ठोक के बताएगा कि बेटवा जब सौवां साल छियानवे के बाद बेटवा जब सौवां साल लेते हैं तो सौवां सेंचुरी हो गई, और सेंचुरी बेटवा सेंचुरी कभी चार से नहीं मानी जाती। सेंचुरी में अगर लीप ईयर देखना है तो वह शताब्दी वर्ष जो कि चार सौ से विभाजित हो सकता है वह सदैव सेंचुरी लीप ईयर माना जाता है। तो बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। तो जो आसान है मेरे लाल, मेरे भाई, मेरे मेरे दोस्त, समझो मेरी बात को। अगर तुम्हारा भाई उचित कह रहा है तो समर्थन करना, लाइक शेयर ठोको, ज्यादा से ज्यादा लोग होते हैं, मजा आती है। तो आज के बाद अच्छा बोले सर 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 मुझे एक एक बात याद आ गई। हमने कहा बताओ। बोले सर देखिए आपने हमसे पूछा आज सोमवार है, मतलब किसी ने पूछा आज सोमवार है, हमने कहा ठीक, आगे बोले आज सोमवार है तो बताइए सौ साल बाद कौन सा दिन होगा? आज सोमवार है तो आज से सौ साल बाद? बोले हाँ। बोले सर इसको भी आइए कैलकुलेट करना सीख ही लेते हैं। चलो ठीक है, अब याद रखना, चलो सौ साल को देखते हैं, बहुत जरूरी बात बता रहा हूं, याद रखना, बहुत जरूरी बात है, याद रखना, बहुत जरूरी बात है। सभी लोग यहां पे जुड़े रहो और बहुत जरूरी बात है, सुनना और फिर मुझे बताना। सौ साल बाद, आज सोमवार है, अगर मैंने कहा आज क्या है, सोमवार है, तो सौ साल बाद, सौ साल बाद कौन सा दिन होगा? सौ साल बाद कौन सा दिन होगा? तो किसी ने कहा कोई दिक्कत नहीं, जरा सुनना। अगर सौ साल को आपने कैलकुलेट किया तो आपने कहा कि इसमें चौबीस लीप ईयर होते हैं, जो कि अभी प्रूफ किया। बोले हाँ सर, तो सामान्य वर्ष कितना बचा? बोले सर छिहत्तर बचा। तो हमने कहा एक बात बताओ, जब तीन सौ पैंसठ दिन सामान्य वर्ष में होते हैं तो जब तुम सात से भाग करते हो तो ये बावन बार जाता है, और यहां एक शेषफल बचता है। तो 365 दिन में यानी एक साल में एक विषम दिन होता है, तो 76 साल में 76 विषम दिन होंगे। बोलो हाँ या ना? 76 विषम दिन होंगे, 76 ऑड डेज होंगे, 76 ऑड डेज होंगे, क्योंकि और जब लीप ईयर की बात करेंगे तो याद रखना 1 2 3, और जब लीप ईयर होता है तो उसमें 2 ऑड डेज होते हैं, क्योंकि ये 366 हो जाता है, तो सप्ताह तो 52 होते हैं, लेकिन लीप जो विषम दिनों की संख्या है वो 2 आती है, तो यहां पे विषम दिनों की संख्या 2 हो गई, तो 24 तो लीप ईयर है, और एक लीप ईयर में 24, एक लीप ईयर में 2 विषम दिन होते हैं, तो 24 लीप ईयर में 24 दून 48, और यहां पे एक सामान्य वर्ष में एक विषम दिन होते हैं, तो 76 सामान्य वर्ष में 76 होंगे। तो याद रखना 76 प्लस 48 इक्वल टू 124, 124। अब 100 साल में टोटल 124 विषम दिन आ गए, 124 विषम दिन आ गए, है ना। अब 124 को जब तुम 7 से भाग करोगे, 124 को 7 से भाग करोगे तो 7 एक कम 7, 7 5 12 होता है, बोलो हाँ है ना, 7 5 12 होता है, तो सत्ते उनचास, बचा कितना 5, 5 ऑड डेज हो गया। अगर किसी ने कहा आज सोमवार है तो आज से 100 साल बाद कौन सा दिन होगा, तो याद रखना इसमें 5 दिन बढ़ जाइए, बस 5 दिन जोड़ दीजिए, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, ये हो गया। तो 100 साल का जो कैलकुलेशन है कि 100 साल में 24 लीप ईयर, 76 साधारण वर्ष, एक साधारण वर्ष में एक विषम दिन होता है, तो 76 गुणे 76, एक लीप ईयर में 2 विषम दिन होता है, क्योंकि 2 विषम दिन कहां से आया, 366 को 7 से भाग करोगे 2 विषम दिन, तो 24 दूना 48 जोड़ा 124 आया, 124 को 7 से भाग किया तो ये हो गया। बोले सर ठीक है। बोले महाराज हमारे दिमाग में एक फितूर आ रहा है। हमने कहा बोलो। बोले आपने कहा आज सोमवार है और किसी ने बोला 100 साल बाद कौन सा दिन होगा, तो हम 5 दिन आगे बढ़ जाएंगे। हमने कहा बहुत सही राजू, एकदम सही जा रहे हो। बोले गुरुदेव दिल में एक ख्याल आया है, कहिए तो बता दे। हमने कहा बताओ बेटवा। बोले महाराज अगर 100 साल में 5 विषम दिन है तो मेरा शातिर दिमाग कहता है कि अगर ये 200 साल हो गया, तो हमने कहा 200 साल हो गया तो क्या कहना चाहते हो, तो बोले इसका मतलब 5 प्लस 5। हमने कहा हाँ यार सही कह रहे हो। तो बोले 5 प्लस 5 मतलब गुरुदेव कितना हो गया? हमने कहा बेटवा 10। बोले 10 को अगर 7 से भाग करेंगे, 7 से भाग करेंगे तो महाराज शेषफल कितना बचेगा? बोले गुरुदेव 3 बचेगा। तो बोले सर अच्छा, मतलब कि अगर आज कोई बोले कि आज सोमवार है और आज से 200 साल बाद कौन सा दिन होगा, तो हम सिर्फ 3 दिन आगे बढ़ जाएं तो हम आंसर बता सकते हैं। हमने कहा यस बिल्कुल बता सकते हो। बोले सर अच्छा 300 साल बाद अगर मैं बोलूं तो?
300 साल बाद बोलने का मतलब क्या है? 5 प्लस फाइव प्लस फाइव बराबर कितना हो गया? पंद्रह बटा सात। अब इसको सात से भाग करोगे तो कितना शेषफल बचेगा? एक शेषफल बचेगा। तो यही बिल्कुल तुम्हारा दिमाग एकदम टाक से उसी जगह पहुंचा है जो तुम सोच रहे हो। बोले महाराज क्या? हमने कहा जब भी कोई पूछे कि आज अगर मंगलवार है तो बताओ 300 साल बाद कौन सा दिन होगा, तो झम से एक दिन आगे चले जाना, बोलना महाराज अगर आज मंगलवार है तो 300 साल बाद बुधवार होगा। बोले बहुत ही शानदार। फिर बोले अच्छा 400 साल बाद क्या होगा? हमने कहा यहां गेम समझना है, इसे समझना है, याद रखना, इसे समझना है, इसे समझना है। क्या समझना है? बहुत ध्यान से समझना, इसे समझना है। 400 साल में बोले तो जरा समझना, पांच प्लस पांच प्लस पांच प्लस पांच, तो पांच भाई 100 में पांच है तो 400 में पांच प्लस पांच प्लस पांच यानी कितना हो गया? 20 हो गया। लेकिन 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 20 तो हो गया, लेकिन 400वां क्या है? फिर से बोलो, मिलके बोलो, सारे लोग बोलो, जोर से बोलो, जय माता दी। नहीं, ये बताओ, ये बताओ, 400 साल में, 400 साल में कितना है? बोले सर 400 क्या है? सेंचुरी है, अर्धशताब्दी वर्ष है, और अर्धशताब्दी वर्ष है तो इसमें एक और जोड़ देंगे, ये 21 हो जाएगा मेरे लाल। और 21 को अगर 7 से भाग किए तो क्या होगा? 21 को अगर 7 से भाग किए तो शून्य होगा। यानी अगर आज सोमवार है तो आज से 400 साल बाद भी सोमवार होगा। जी हां, तो एक बार जोर से बोलो जय माता दी, बोलो हां या ना, समझ में आ रहा है कि नहीं? तो याद रखना, कोई बोला 400 साल में शून्य कैसे हुआ, तो बोले 100 में 5, तो 400 में 5 चौक 20, सीधा सीधा। बोले हां, और भी ये एक कहां से आ गया? बोले अरे अरे पगला कि ये 400 क्या है? बोले सर अधिशताब्दी वर्ष है, लीप सेंचुरी ईयर है। तो बोले महाराज अगर लीप सेंचुरी ईयर है तो एक तो और जोड़ना चाहिए ना, क्योंकि सामान्य वर्ष में 1 1 1 करते हैं आप, जब लीप ईयर हो जाता है तो आप ऐसे कर देते हैं, फिर 1 1 1 1 करते हैं, फिर ऐसे करते हैं। हमने कहा सही कह रहे हो। तो बोले लीप सेंचुरी ईयर है तो एक और, और जुड़ेगा। हमने कहा बिल्कुल सही। तो क्या हो गया? बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये लो लीप सेंचुरी ईयर हो गया। तो अगर आज से अब कोई पूछेगा तो मजा आएगा कि नहीं? अब देखो तुम मेरा कमाल, अब तुम देखो मेरा कमाल। पूछे क्या 100 में 5 विषम दिन, 100 साल बाद 5 दिन बाद, 200 3 दिन बाद, 200 3 दिन आगे बढ़ जाएंगे, 300 एक दिन आगे बढ़ जाएंगे, 400 0। बोले हाँ। अब मेरी बात सुनना, कोई बोले ये बताओ आज से 1700 साल बाद कौन सा दिन होगा? बोले 1700 साल बाद, तो अगर 400 शून्य है तो 1600 शून्य हो जाएगा, 1600 शून्य हो जाएगा, और बचा कितना? 100। 5 दिन चले जाओ, बता दोगे 1700 साल बाद कौन सा दिन होगा?
बोले क्या बात कर रहे हैं। अच्छा किसी ने बोला आज से 700 साल बाद, 700 इयर्स, आज से 700 साल बाद कौन सा दिन होगा? आज अगर शुक्रवार है, आज शुक्रवार है तो आज से 700 साल बाद कौन सा दिन होगा? बोले आज से 700, 700 तो 400 इससे सीधा निकाल दो, 400 निकाल दिए तो 400 में कितना है मेरे भाई? 400 में शून्य है, 400 में शून्य है तो बचा कितना? 300 बचा। 300 में कितना है? बोले महाराज एक है, झम से एक दिन आगे चले गए, बता दिए सर ये वाला दिन होगा। समझ में आया कि नहीं? ये वाला दिन होगा, समझ में आया कि नहीं आया? तो इसलिए याद रखना, ये समझ में आया कि नहीं सबको? तो याद रखना, आज से किसी ने बोला सर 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 एक और बताइए ना, एक और बताइए, मैंने कहा अच्छा चलो एक बात बताओ, आज से 900 साल बाद कौन सा दिन होगा? आज से यानी आज से 900 साल बाद कौन सा दिन होगा? आज अगर शनिवार है तो आज से 900 साल बाद कौन सा दिन होगा? बोले महाराज अगर 900 साल बाद आप पूछना चाह रहे हैं, हमने कहा हाँ। बोले ये बताइए 400 शून्य है, हमने कहा हाँ बेटा 400 शून्य। बोले 800 क्या होगा? हमने कहा शून्य, तो 900 में 800 तो शून्य निकल गया, बचा कितना? 100। अगर 5 दिन आगे बढ़ जाओ तो बता दोगे कि आज से 900 साल बाद कौन सा दिन होगा। मजा नहीं आ रही आप लोगों को? जल्दी से लाइक एंड शेयर ठोक के मुझे बता दो मजा आ रही है कि नहीं सभी को। जल्दी से बता दो सबको मजा आ रही है कि नहीं। याद रखना इस तरीके से नेहा, इसलिए मैं समझा रहा हूं सौ। अब ये, ये याद कर लो। अब देखो अभी थोड़ा साफ सुथरा लिख देता हूं ताकि तुमको समझ में आ जाए। अब एक थोड़ा सा साफ सुथरा लिख देता हूं, ठीक है। अब जरा समझना, जैसे हमने तुमसे बोला 100 साल में 5 विषम दिन, 200 साल में 3, 300 साल में 1 और 400 साल में 0, ठीक है ना। अब तुमको याद रहेगा। अब इसके बाद अगर किसी ने कुछ भी पूछा, अब तो एकदम साफ सुथरा लिख दिया। अब किसी ने पूछा कि आज से बताओ 1100 साल बाद कौन सा दिन होगा, आज से 1100 साल बाद कौन सा दिन होगा? अगर आज मंगलवार है तो आज से 1100 साल बाद कौन सा दिन होगा? तो बोले 1100 साल बाद, तो इसमें याद रखिएगा कि 1100 साल में तो भाई अगर 400 शून्य है तो इसमें 800 भी जीरो हो जाएगा। 800 जीरो हो गया तो 800 अगर जीरो हो गया तो बचा कितना? 300, यानी 300 में कितना ऑड डे होता है? एक दिन। तो हम उसमें कितना निकल जाएंगे? एक दिन आगे निकल जाओ, बता दो कि कौन सा दिन होता है। किसी को बाउंस तो नहीं किया? मजा आई कि नहीं सभी को? पहले कमेंट बॉक्स में बताओ सबको मजा आई कि नहीं, ठीक है ना। तो याद रखना ये है आज का आपका एच डब्ल्यू, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताओगे। अब मेरे ख्याल से इस तरीके की चीजों में दिक्कत नहीं होगी। पहले इसको अच्छे से पढ़ लेना, <coughs> सॉरी, इसे अच्छे से पढ़ लेना।
और कह रहा हूं हमेशा खुश रहा करो बेटा, हमेशा खुश रहा करो। कल की सुबह होगी कि नहीं होगी नहीं जानते हो तुम, लेकिन एक बार हम फिर से कह रहे हैं कि हमेशा खुश रहना सीखो, ठीक है ना, हमेशा खुश रहना सीखो। खुश रहोगे तो तुम्हें चीजें समझ में आएंगी। How many leap year will there in there will be in 400 years. अगर बोले कि 400 साल में क्या होंगे, तो मैं कह रहा हूं कि आना नहीं आना, नहीं समझ में आना, मैं हूं ना, मैं फिर बताऊंगा। आज नहीं आया कल आएगा, कल नहीं आया परसों आएगा। लेकिन जब कहते हैं ना गाड़ी के पीछे कुत्ता दौड़ाए ना तो रोक लेना चाहिए गाड़ी, और वो समझ जाता है कि अब ये मारेगा मुझे, इसलिए कुत्ता भाग जाता है। और तुम अगर भागोगे सोचेगा उसको भी मजा आ रहा है, इसको भगाओ मजा आ रहा है, फिर डर के मारे भाग रहा है, इसको और भगाओ, तो तुम और भागने लगते हो। तो इसलिए मेरी बात एक एकदम जहन में डर है, एज बड़ा भाई समझा रहा हूं, कभी भी बेटवा पहले तो मौज लेके पढ़ना सीखो, मस्ती से पढ़ना सीखो। गुरुजी ये कैसे होगा, सर ये कैसे होगा, पता है सर मैंने कल ये कर दिया, मतलब एक एनर्जेटिक हो। जितना भी अपने आप को गधा समझने वाले लोग हो, एक बार अपने जीवन की बागडोर अपने इस अतुल भाई अभी तक कुछ नहीं हुआ ना, एक बार अतुल अवस्थी सर के हाथ में दे दो। कहते हैं ना जब मेला घूमते हैं ना तो जब पिता की उंगली पकड़ी रहते हैं हाथ में तो सारा झूला अच्छा लगता है, पापा वो देखो झूला, पापा ये देखो अच्छा अच्छा। लेकिन यही जब पिता की उंगली हाथ से छूट जाती है ना तो बच्चा दिल फाड़ के रोता है, ना कहीं झूला चला गया ना कहीं गुब्बारा चला गया, सारी चीजें उसी मेले में है, लेकिन अब पिता की उंगली हाथ पे नहीं होती है। तो अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारा बड़ा भाई तुम्हारे साथ हमेशा है, तुम्हारे साथ हर तरह, कभी डिप्रेशन में नहीं जाना जब तक ये भाई तुम्हारे साथ है, ऑलवेज बी हैप्पी, है ना। हम हाथ पकड़ के ले चलेंगे, कहीं पे भी टूटोगे हम सहारा देंगे, लेकिन हमेशा खुश रहना बेटा। कल की सुबह होगी कि नहीं होगी तुम भी नहीं जानते हो, लेकिन तुम्हें लगता होगा, इसीलिए मैं कहता हूं एनर्जेटिक रहो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, तुम क्यों डिप्रेशन में जाते हो, सर हमसे नहीं हो रहा है, तुम्हारा भाई जिंदा है ना अभी, तुम परेशान क्यों, तुम कोई भी समस्या हो गुरुजी बताइए ना कैसे होगा, कभी टूटना नहीं, कभी नहीं टूटना, तुम्हारा भाई हर समय तुम्हारे साथ है। कोई भी रोज सुबह 10 बजे मिलूंगा, शाम को 6 बजे मिलूंगा, रात में 10 बजे मिलता हूं, सुबह से लेकर शाम तक तुम्हारे साथ हूं। लेकिन याद रखना इस विश्वास के लिए, इस मेले में, इस भरी मेले में कभी अपने आप को अकेला नहीं समझना कि सर ये इतनी सैलरी, सर ये सब इतनी सैलरी है। तब अच्छा लगता है जब पिता की उंगली हाथ में होती है। देखते हो ना मेले में आप लोगों ने, भाई आप लोग इतने होशियार हो, मैं आपको क्या सिखाऊंगा। जब भी आप मेले में जाओ, दशहरे का मेला होता है, बच्चा पापा ये देखो लाइटिंग कितनी अच्छी है, लेकिन वही अगर एक भीड़ का थपेड़ा पड़े और वो बाप की उंगली हाथ से छूट जाए तो फिर बच्चा जब रोता है ना तो उसे लगता है कि यार वही वही लाइट है, वही मेला है, वही सब कुछ है, लेकिन वो अकेला महसूस करता है, उसकी कोई नहीं सुनने वाला है। अब वो इस अनजान शहर में किससे अपने दिल की बात करे कि यार कोई समझो कि मैं जिंदगी में अच्छा कर सकता हूं, लेकिन मुझे ये चीजें नहीं मिल पा रही हैं, मुझे ऐसे कोई नहीं पढ़ा रहा है, इसलिए मुझे नहीं समझ में आ रहा है। अब ये कौन सुनेगा? तुम्हारा भाई सुनेगा। तुम अकेला नहीं महसूस करना, जिंदगी में हर समय तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है। खुश रहना मेरे भाई, याद रखना, सिर्फ खुश रहना, बाकी ये तुम्हारा भाई ऑलवेज विथ you.
कभी भी कोई समस्या हो, मौज लो, रोज लो, ना मिले खोज लो, लेकिन खुश रहो, बस, दैट्स इट। जीवन का एक उद्देश्य रखो, खुश रहना है, खुश रहना है, खुश रहना है, बस। वो कैसे करना है वो तुम समझो, तुम्हें देखना है और कैसे करना है। Always be happy my dear and enjoy every moment of your life. बस आज के लिए इतना ही। ईश्वर माता रानी आपको इसी तरीके से सलामत रखे, आपके माँ बाप को संतुष्ट रखे, खुश रखे, उनको स्वस्थ रखे और आपको स्वस्थ रखे। मिलेंगे कल फिर सुबह 10 बजे इसी तरीके से। आपके मुस्कुराते चेहरे को हमेशा अपने सामने फील करता हूं, तभी पढ़ाता हूं, ठीक है ना। Thanks a lot, thank you so much.